सूपरस्टार शारुक खान की कार एक फोटोग्रफर के पैर पर चड़ गई और सिच्वेशन आउट अफ कंट्रोल हो नहीं वाली थी कि शारुक ने सब कुछ समाल लिया बताया जाता है कि एक यंग फोटोग्रफर जो शारुक की तस्वीर अच्छे एंगल से लिना चाहते थे शारुक की कार के पास उनकी फोटोज ले रहे थे वह भूल गए थे कि जब ये कार चलेगी तो उनको चोट भी लग सकती है लेकिन फोटोग्रफर में मशगूल उस फोटोग्रफर को ध्यान नहीं रहा गाड़ी सली और उनके पैर पर चड़ गए जैसे ही उनके पैर पर गाड़ी चड़ी शारुक खान ने गाड़ी रुखवा दी वो काफी पुलाइट नजर आए उन्होंने उस शक्स को संभाला उसे कहा कि वो चिंता ना करे उस फोटोग्रफर को वो नानावटी हॉस्पेटल ले गाए और अपने परसनल डॉक्टर से उसका इलाज करने के लिए भी कहा शारुक as a real hero और real hero situations को handle करना जानते हैं ये बात उन्होंने फिर साबित कर दी उस फोटोग्रफर की situation under control है उसे बहुत ज़्यादा चूट नहीं आई है और अब उसका पैर भी ठीक है प्रोफेशनल फ्रेड पर बात करें तो शारुक बहुती जल्द आनंद एल राय की डौफ फिल्म में नज़र आएंगे जिसमें वो बॉने बने दिखाई देंगे और दूसरी तरफ इम्तियाज अली की रिंग में वानुशका शर्मा के साथ नज़र आएंगे